नमस्कार दिवाली के आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना आए मैं हूँ आपके साथ जियोती तनिजा भसीन दिपावली पर म्यूजिशन आपके लेकर आया है एक ऐसा शो जिससे आपके घर होगी धनवर्शा आएंगी खुशियां ही खुशियां आपको बताएंगे आपका लकी नमबर दिवाली पर क्या सौगात लेकर आ रहा है आपको बताएंगे किस ट्वाशिके लोगों पर मा लक्षमी की खास क्रिपा बरसने वाली है साथ ही आपको बताएंगे आपका लकी चाम कार्ड कैसे बनाएगा आपको माला माल तो ये सब बताने के लिए हमारे साथ अंक जोतिशी गिनी महता मौजूद हैं जोतिशा चारे अरविन ट्रिपाटी मौजूद हैं तेरू कार्ट रिडर तोशी का राजौरा आपका भी बहुत बहुत स्वागत है आप तीनों का स्वागत है हमारे इस कारिक्रम में धन्यवाद नौसकार तो देखिए दिवाली पर मा लक्ष्मी का आशिरवाद पाने के लिए हर घर में पूजा की जाती है घर को रोश्नी से चक्बक किया जाता है ताकि घर में सुख शान्ती का वास रहे तो सबसे पहले numerologist गिनी मेता से हम जानते हैं आपके लगी numbers के बारे में इस बार दिवाली पर आपके number क्या सौगात लेकर आने वाले हैं और क्या उपाई करने से आपके घर में लक्ष्मी जी का आगमन होगा तो गिनी से ही जानते हैं गिनी बताएं जरा दिवाली के सब को शुबकाम नाई भी दे हैं और दिवाली पर ऐसा क्या करें कि हर घर माला माल हो जाए जिनका मूल आंक वन है या जिनकी डेटो वर्थ 1, 10, 19 या 28 है उनको मैं ये ड्वाइस करना चाहती हूं कि वो लोग कोई नया काम ना शुरू करें बिजनेस में मुझे लॉस होता हुआ दिख रहा है और अपने गुस्से पर नियंतन रखें अपने गुस्से में आके कोई भी दिसीजन ना ले और मैं उनको ये रेमेडी देना चाहती हूं कि वो चांदी धारन करें उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा मूल आंक दो वालों के लिए जिनका डेटो बर्थ 2, 11, 20 या 29 है इस दिवाली उनके लिए तो बहुत ही अच्छा टाइम है कुछ भी धन का अब हम बात करते हैं मूल आंक 3 वालों की जिनका मूल आंक 3, 12, 21 या 30 है उनके लिए इस दिवाली पर टाइम बहुत अच्छा है चीजे बहुत अच्छी हो सकते हैं बिजनस में और जॉब में प्रमोशन्स दिख रही हैं और आप लोग बहुत ही तरक्की करने वाले हैं और आपके लिए उपाई देना चाहूंगी कि कुबेर जी को इत्र लगाएं इत्र चड़ाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अब करते हैं मूलंक 4 वालों की बात जिनका मूलंक 4, 13, 22 या 22 है उन लोगों के लिए ये उपाई है कि वो अपनी हेल्थ का बहुत पूर अरपन करें उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा अब हम बात करते हैं मूलंक 5 वालों की मूलंक 5 वालों के लिए मैं ये कहना चाहते हूं कि उनके लिए तो समय बहुत ही अच्छा है चाहे वो परसनल लाइफ की बात करूँ चाहे वो उनके जॉब की बात करूँ और इवन स्टूडेंस के लिए भी ये टाइम बहुत अच्छा है वो जो भी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं उनके लिए बहुत ही लाबदायक रहेगा ये टाइम और उनके लिए जो रेमेडीज हैं वो ये देना चाहूंगी कि वो ओम गन गन पता इनामा का चांट करें तो अंक पांच तक के तो बात हो गई है बहुत सारे दर्शक ऐसे हैं जो अंक पांच के बाद वाले हैं तो पांच तक के लोगों के लिए आपने बता दिया कि दिवाली पर क्या करना चाहिए और कैसे मात अलक्षमी को प्रसंद करना चाहिए तो गिनी अब आगे बढ़ते व तो आप उसके लिए time जरूर निकालें और उस चीज को actions में convert करें और आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और मा लक्षमी को अगर आप शहे चढ़ाते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहता है अब हम बात करते हैं मूलंक साथ वालों के लिए मूलंक साथ वालों क तो आपके लिए time अच्छा है learning time है इस time आपको सीखना है जल्दबाजी नहीं करनी है कोई भी decision बहुत जल्दी में नहीं लेना है जो भी काम आप करना चाहते हैं पहले उसके लिए समझिए knowledge लीजिए और उसके बात कीजिए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और अगर आप मा लक्शμी को चावल अर्पन करते है तो आपके लिए बहुत अच्छा रहता है अब हम बात करते हैं मूलंक आथवालों की मुलांक आठ वालों के लिए ये दिवाली धन के साथ जिनको पुत्र और पुत्री की कामना है तो वो भी उनकी पूरी होगी तो बहुत ही अच्छा टाइम लेकर आ रही है मालक्षमी आप लोगों के लिए और आप गनपती जी को अगर चंदन अरपन करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा बात में करूँगी अब मूलंक नौ वालों के लिए मूलंक नौ वालों के लिए तो ये टाइम बहुत ही अच्छा है जिनकी शादिया नहीं हुई है अभी तक जो शादियों का वेट कर रहे है या जो रिलेशनशिप में जिनकी प्रॉब्लम्स थी वो सौट होते वे दिख रही है और जिनके रिष्टे नहीं हुए थे अभी तक फाइंड कर रहे थे उनके रिष्टे होते वे दिख रहे है घर में सेलिब्रेशन का टाइम दिख रहे है तो वो बहुत ही इन्जोई करने वाले पर क्या कहता है और किस उपाय से आप पर बरसेगी मालक्षमी की किपा और आपके जो काम है वो सारे काम पूर्ण हो जाएंगे तो क्या अंग जोतिश में कोई और ऐसे खास उपाय है जो आप लोगों को बता सकती हैं जो कौमन उपाय हो जिससे वो करके सुख सम्रिद्धी घ तो वो चीज संपूर्ण हो जाएगी क्योंकि हमारे जितने कल्चर में थर्ड ट्रेंगल चलता है अगर आप देखें मालक्षमी माकाली मादुर्गा जैसे की तो ऐसे ही इन तीनों की अगर इन तीनों को साथ लेकर चलेंगे तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेग कि दिवाली पर माता लक्षमी को प्रसंद करने के लिए क्या खास उपाय करें और किस राशी के लोगों को क्या करना चाहिए अर्विन जी आप बताएं क्या करना चाहिए समस्त देश्वासियों को दिपावली की धेर सारी हार्दिक शूब कामना है आपकी जीवन में शुक समरिद्धि यस परतिष्ठा की ब्रिद्धी हो वयभा मिले और आपकी परिवाप्र माहालक्षमी की महान किर्पा हो मालक्षमीजी से प्रार्थन है यह जो दिपावली का यह अपने आप में बहुत महातपूर्ण है बहुत ही सुब तित्यों अलाई सुब संजोग में है इसमें जो ग्रहों की स्थिती है मक्का राशी पर भी रहा सब्सक्त सनी धनुराशी का सुक्र है और बृष्शी का केतु है सूरिच चंदरवां मंगल बुथ तुला राशी प करें तो निश्चित रूप से यह दिपाउली का तेवार उनके लिए बहुत ही महत्पूर होगा सब राशियों के लिए समझ्या होते कि उनके पास धन किस्टी कैसी हो कैरियर उनका कैसे हो संतान उनके घर में कैसा हो और उनके घर पर महालक्ष्मी की किरपा कैसी हो इस सब को लेकर के हम आपको आईए बताते हैं 12 राशियों के लिए कि क्या होगा तो जो प्रथम राशी मेश राशी के जातक हैं उनके लिए यह दिपाउली बहुत महत्पूर है आपके घर में सुख शम्रिदी बढ़ेगा यस परतिष्टा बढ़ेगा और धन वर्सा होगी इसके ल परतनी हैं गुस्सा नहीं करना है बहुत ही सांती से किसी भी काम को करना है यह दिपाउली आपके लिए महत्पूर रहेगा आप आईए हम बात करते हैं ब्रिश राशी के जातक हैं उनकी लिए क्या करना है कि उनकी लिए जो दिपाउली है बहुत ही महत्पूर है आप क्या करें कि अपने घर में माता को माता जी को अपनी बहन को और अपनी पत्नी को बिना बताए लाल रंग का वस्तर जरूर गिफ्ट करें उनको साड़ी गिफ्ट करें और एक चादी का सिका गिफ्ट करें और जो भोजन बनता है उसमें खीर जरूर उनको दें और बिस राजशवा के साथ महालक्षमी की पूजा करें और यह जो दिपावली है आप के लिए बहुत ही सुम लेने वाला है आप कोई बड़ा घर खरी सकते हैं गाड़ी खरी सकते हैं और अगर आपके घर में कोई व्यक्त अविवाहित है तो उसकी विवाह होने की भी संभावना बन रही है आज कि हम बात करते हैं करक राशी वाले जातकों के लिए तो जो करक राशी के जातक हैं उनको थोड़ा सा अपने मन पर नियंतरन करना है आवेश में आके कोई काम नहीं करना है क्योंकि आप बहुत जल्दी इंपल्सिव हो जाते हैं तो आज के दिन आपको ध्यान रखना है कि बात ब्लद नहीं करना है जानतीश तरीके से रहना है और आज आप क्या करें कि अपने घर पर यहूं का धेर ले और स्वास्तिक बनावेश में यहूं के देर पर क्या करें यह बडा सा दीपक जो नो नो था उओ्स उसमें नोबत्ती होना चाहिए और अगर मुखहद्वार पर लगाते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा आपको कोई बड़ा सा डील हो सकता है जिस जिच के लिए परयास कर रहे हैं उसमें आपको बड़ी सफलता मिल रहा है आज आपको क्या करना है क्या करना है कि आप चावल को ध्यान रखना चाहिए कि साबूत होना चाहिए और एक परकार का स्वास्तिक बना करके उसमें कटोरे में रखिए और उसमें लॉंग रखिए और हल्दी रखिए और रोली रखिए रख करके और उसमें नोबत्ती वाला दिया रखिए और क्या कर आपके लिए अच्छा रहेगा अब आईए हैं बात करते हैं कन्या राशी के तो जो कन्या राशी की जातक हैं उनकी लिए है दिपॉली बहुत महत्पूर है इसमें आप रियल इस्टेट प्रॉपल्टी नौकरी राजनीती जिस शत्र में प्रयास करेंगे आपके प्रयासरत क प्रते हैं नमा इस मंत्र का जब करें और श्री गडेशी को शपन दुर्वा गुच्छा बना लें और शपन दुर्वा इनको जरूर करें अब आई हम बात करते हैं तुला राशी के जातक हैं उनके लिए आज का दिन कैसा रहेगा दिपॉली कैसी रहने वाली है तो जो कि खीर बना करके और अपने माता-पिता को खिला में और मंदीर में जरूर दान करें आपके लिए अच्छा रहेगा और चांदी या मोती अपनी मा को गिफ्ट करें बहुत ही अच्छा रहेगा अब आईए हम बात करते हैं ब्रिश्चिक राशी के जातकों के लिए तो जो ब्रिश्चिक राशी के जाता है कि आज आपको ध्यान रखना है कि आप बहुत जल्दी आवेश मा जाते हैं आक्रोस में आते हैं तो यह प्रविड़ती आपको बचाना है और आप क्या करें कि दर्वाजे पर अपने यहूं का धेर लगा करके उस पर नोबत्ती वाला दिय जुरूर जला में आपके लिए अच्छा रहेगा और ध्यान रखना है कि घर के सामने कोई भी कूड़ा न रहे इसका आपको खास्तों से ध्यान देना नहीं तो करजे बढ़ सकते हैं अब आईए हम बात करते हैं जो धनुराशी के जातक हैं उनके लिए आज का दिन बहुत आपकी सारी परिशानियां दूर होंगी आपको क्या करना है खास्तों साज गडेश जी की आराधना करना है और साथ ही साथ ओम लक्षमी नाराणा भ्योनमा इस मंत्र का भी जब करना है और एक मंत्र और आपको बताते हैं जिससे आपको कभी पूरे वर्ष परियंद धन का अब अब स्वकति करें। आपके लिने तो यह किसी तो इस आपको नुक्सान हो सकता है। आपको बचना आपको क्या करना है कि सरसो का तेल किसी जहां चौरहा हो वहां सरसो के तेल का दिपक जला में और आप पीछे मूड करके मत देखिए सीधे घार आईए और आने के वाद अपने माता पिता का चलड़ा सपर्श करिए और गड़ेशी की आराधना करिए आपके लि दोड़े हुए भी पैसे मिलेंगे और धन की सित्य आपकी बहुत अच्छी होगी थोड़ा सा पत्नी की स्वास्त को लेकर आपको चिंता हो सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना है कि सणी की आराधना करना है और सरसो के तेल का दीपक जिला करके हनमान जी को क्या करें कि ल लाल ले लिजे रंग कोई भी कपड़ा ले लिजे और लाल सिंदूर ले लिजे सरसो के तेल से चमेली के तेल से उसको लेप करिए और हनुमान जी के पैरों पर लेप करिए तो आप देखेंगे कि आपके परिशानी दूर हो जाएगी और 11 लड़ू चढ़ाना आप न भूले अब आईए हम बात करते हैं अंतिम राशी मीन के तो जो मीन राशी के जातक हैं उनके लिए आज का दिन बहुत महत्पोर है एक तो आपकी सारी परिशानिया दूर होगी हेल्थ बेठीक होगा वेल्थ बेठीक होगा चतुर्दिक प्रगति से मन आपका परसंद रहेगा पत अच्छा के च्छतर में बड़ी चीजा आज आपको मिल सकते हैं आज आप क्या करें कि भगवान स्री गडेश के आरातना करें और साथ ही साथ स्रेसुक्त का पार्ट करें और महालक्षमी का मंतर पढ़ लिए ओम हरेम स्रेम क्लीम महालक्षमी माम ग्रहे आगच्छ आगच् तो अरविन जी ने बताय कि कैसे ये खास उपाय करने से घर में महालक्षमी की क्रिपा हमेशा बनी रहेगी अगर इन उपायों को आप करते हैं तो आपके घर धन वर्शा होगी